अब हम बात करने वाले हैं इंडिया गठबंधन के बारे में। जी हाँ, अब देखिए इंडिया गठबंधन जो अलग अलग घटकों से, अलग अलग दलों से मिलकर बना हुआ है और 5 राज्यों में चुनावों के नतीजे भी सामने आ गए हैं। कांग्रेस ने इस चुनावों में करारी शिकस्त भी 3 राज्यों में मिली है कांग्रेस को, लेकिन एक राज्य में कांग्रेस ने जीत हासिल की है। अब सवाल ये है कि जिस तरह से अखिलेश यादव, उत्तर प्रदेश के पूर्व मुख्यमंत्री अखिलेश यादव, जो अब इंडिया के घटक दल भी हैं और साथ ही साथ कांग्रेस में सिर्फ टव्वल का दौर जारी है, मान मनोवल का दौर जारी है। इसके साथ ही देखिए, क्योंकि मध्य प्रदेश के चुनाव में टिकट बंटवारों को लेकर लगातार सरगर्मी काफी तेज थी, आरोप प्रत्यारोप का दौर जारी था, बयानबाजी का दौर जारी था। अब अखिलेश यादव, क्योंकि कांग्रेस ने इन 3 राज्यों में हार का कांग्रेस को सामना करना पड़ा और अखिलेश यादव उत्तर प्रदेश में अब अपनी पैठ बढ़ाने के लिए और लगातार ये साबित करने के लिए कि भाई हम काफी स्ट्रांग है, वो अब उत्तर प्रदेश की कमान इंडिया गठबंधन में अब अपने हाथों में लेने को लेकर चर्चा इनकी काफी तेज हो रही है। अब आपको पूरी खबर विस्तार से बताएंगे। आप देख रहे हैं इंडिया न्यूज का डिजिटल प्लेटफॉर्म और मैं हूं आपके साथ स्वाति शुक्ला कुमार। तो देखिए, सपा प्रमुख अखिलेश यादव उत्तर प्रदेश में इंडिया गठबंधन की कमान अपने हाथों में लाने की कोशिश कर रहे हैं। उनका सपना भी काफी बड़ा बड़ा है और अखिलेश यादव पहले ही संकेत इस बात का दे चुके हैं। तो देखिए, इंडिया गठबंधन की पूर्ण बैठक अब 17 दिसंबर को होगी और इसके साथ ही इस बात पर भी सहमति बनाई जाएगी इस बैठक के दौरान कि राज्यों में सबसे मजबूत पार्टी की गठबंधन का नेतृत्व करे और इसी के साथ ही सीट शेयरिंग फॉर्मूला वही दल तय करे। सीट शेयरिंग जिसमें लगातार मान मनोवल और सर फुटअव्वल का दौर जारी रहता है और क्योंकि अगले साल लोकसभा चुनाव है, ऐसे में सीट शेयरिंग जो है वो सबसे पहले महत्वपूर्ण हो जाता है, तभी ये जो घटक दल हैं वो आपस में सामंजस्य बिठा सकेंगे। अब देखिए, इसी बात पर कांग्रेस के अब तैयार ना होने के कारण ममता बनर्जी, नीतीश कुमार और एमके स्टालिन और अखिलेश यादव और इसके साथ ही अन्य कई नेताओं ने बुधवार को प्रस्तावित बैठक में अलग अलग वजहों से आने से इनकार भी कर दिया है। हालांकि 6 दिसंबर की बैठक जो अनौपचारिक रूप से होनी है, यानी कि आज की जो बैठक गठबंधन की पटना, बेंगलुरु और मुंबई के बाद चौथी बैठक दिल्ली में 17 दिसंबर को होगी। क्योंकि विधानसभा चुनाव के नतीजों के बाद कांग्रेस अब इंडिया गठबंधन के घटक दलों के निशाने पर है, क्योंकि अच्छा प्रदर्शन कांग्रेस का देखने को नहीं मिला इन चुनावों के दौरान। हालांकि उम्मीद ऐसी नहीं थी। अब उसे नसीहत भी दी जा रही है, अहंकार छोड़कर क्षेत्रीय दलों को सम्मान करे, इस तरह की बातें भी सामने आ रही हैं, इस तरह की बयानबाजी भी सामने आ रही है और माना जा रहा है कि बदलते हालात में कांग्रेस अपने रुख से में कुछ परिवर्तन करती हुई नजर आएगी और यूपी, बिहार, पश्चिम बंगाल ही नहीं बल्कि तमिलनाडु और दक्षिण के राज्यों में भी कांग्रेस का क्षेत्रीय दलों से कमान सौंपने पर सहमति होने का दबाव जो है वो लगातार कांग्रेस पर बनाया जा रहा है। अब देखिए, मध्य प्रदेश, राजस्थान, छत्तीसगढ़, हिमाचल प्रदेश, कर्नाटक समेत कई राज्यों में क्षेत्रीय दल कांग्रेस को मुख्य भूमिका देने को तैयार दिखते हैं। लेकिन आप देखिए सबसे ज़्यादा पेज जो है वो उत्तर प्रदेश को लेकर बनता है, जहां पर कांग्रेस और सपा के बीच तल्खी मध्य प्रदेश चुनाव के चलते काफ़ी बढ़ चुकी है। akhilesh yadav पहले ही कह चुके हैं कि सीट मांगने नहीं बल्कि बांटेंगे, मांगेंगे नहीं बल्कि बांटेंगे, यानी कि मुख्य भूमिका में हम नजर आएंगे। और यही लगातार akhilesh yadav तमाम मंचों से कहते हुए नजर आए हैं, क्योंकि हालिया चुनाव नतीजों से कांग्रेस को भी समझ में आ गया है कि उसे अब लचीला रुख अपनाना पड़ेगा, यानी कि सख्ती जो है वो उत्तर प्रदेश में काम नहीं आएगी। आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो लाइक, शेयर और कमेंट करें।